हेलो स्टूडेंट्स, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे separation की एक नई टेक्निक के बारे में। आज हमें बात करनी है chromatography की। देखिए, chromatography separation की एक बहुत बड़ी ब्रांच है, इसमें chromatography भी बहुत तरीके की होती है। तो आज हमें जो chromatography डिस्कस करनी है वो है Paper chromatography. ठीक है, तो क्रोम वर्ड जो होता है साइंस में, इस क्रोम वर्ड का मतलब होता है कलर, मतलब ये कुछ कलर से रिलेटेड है। ठीक है, तो बेसिकली हम किसी इंक से या डाई से जो कलर कंपोनेंट होते हैं उनको सेपरेट करने के लिए Paper chromatography का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये किस पर बेस्ड होता है? जैसे हम जब फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हमने पढ़ा कि ये बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस पर बेस्ड होता है। वैसे ही जब हम Paper chromatography डिस्कस करते हैं तो ये किस पर बेस्ड होता है? ये डिस्कस, ये बेस्ड होता है सॉल्युबिलिटी पर, सॉल्युबिलिटी डिफरेंस पर, सॉल्युबिलिटी डिफरेंस पर। ठीक है, मान लीजिए किसी इंक में या किसी डाई में एक से ज़्यादा सॉल्युबल कंपोनेंट प्रेजेंट है, तो हो सकता है उनकी सॉल्युबिलिटी अलग अलग हो, तो उन सॉल उस सॉल्युबिलिटी के डिफरेंस को हम यूज़ करते हैं इस सेपरेट इस separation में, जिससे हम उनको सेपरेट कर सकें। तो यहाँ पे देखिए, तो पहले ही लिखते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है chromatography is a technique of separating two or more dissolve solid which are present in a solution in the very small quantity. ठीक है, तो वैसे भी बहुत स्मॉल क्वांटिटी में ही डाई यूज़ की जाती है। तो this technique is used, this technique is based on the fact that though two or more substances, ठीक है, ये उन सब्सटेंसेस की बात हो रही है जो डिसॉल्व है। ठीक है, so this technique is based on the fact that two or more substances are soluble in the same solvent, ठीक है, but their solubilities but their solubilities may be different. ठीक है, तो यही इंपॉर्टेंट बात थी, their solubilities may be different. ठीक है, तो ये सॉल्युबिलिटी के डिफरेंस को ही हम यूज़ करेंगे। तो जैसे देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर किसको यूज़ कर सकते हैं हम, black ink is a mixture of several coloured component, coloured substance, ठीक है, और dyes, so which can be separated by paper chromatography. कैसे होती है ये समझते हैं। अब हम देखते हैं इसके प्रोसेस को। तो देखिए सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए एक हम फिल्टर पेपर की एक स्ट्रिप लेते हैं इस तरीके से, ठीक है, और जिस भी डाई को हमें चेक करना होता है, जिसके कंपोनेंट को हमें सेपरेट करना होता है, उसी डाई का छोटा सा हिस्सा हम यहाँ पर ऐसे लगा लेते हैं। जैसे मान लीजिए इंक, मेरे मार्कर की इंक है, मैंने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लिया, ठीक है, और यहाँ पे पेंसिल से मार्क कर लिया ऐसे, ठीक है, ताकि पता रहे कि कहाँ पर हमने मार्क लगाया है डाई का। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा ऊपर ही रखते हैं, बहुत ज़्यादा बीचों बीच नहीं रखते हैं, ठीक है, हल्का सा ऊपर रखते हैं। अब क्या करना होता है, इसी को हमें एक एक कंटेनर लेते हैं, इसमें वाटर होता है, ठीक है, और इस मार्क को ऐसे रखते हैं, ऐसे सेट करते हैं कि जो आपका मार्क है, जो डाई वाला जो मार्क है, उसको वाटर के लेवल से थोड़ा ऊपर रखना है। अगर बिल्कुल टच करेगा तो फिर वो गड़बड़ हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसको ऊपर रखना है, जैसे कि आप देख सकते हैं डायग्राम। तो थोड़ी देर बाद क्या होगा, यहाँ पर होगा कैपिलरी एक्शन, ठीक है, क्या यहाँ पे कैपिलरी एक्शन होगा, मतलब क्या होगा, यहाँ पर जो वाटर होगा वो धीरे धीरे राइज करेगा। जैसे आपने देखा होगा कि अगर कभी कभी कोई टॉवल है या कोई आ, कपड़ा है, अगर वो पानी के कांटेक्ट में आता है तो वो जो जो कपड़ा होगा या टॉवल होगा पूरा भीग जाता है, ठीक है। तो कैसे होता है, तो जो वाटर होता है वो धीरे धीरे राइज करता है, ठीक है, इस, इस एक्शन को हम बोलते हैं, इस फिनोमेना को हम बोलते हैं कैपिलरी एक्शन। तो वही काम यहाँ भी होगा, जो वाटर होगा वो ऊपर जाएगा, राइज करेगा, ठीक है, और जब ये राइज करेगा तो जो इंक में जो कंपोनेंट्स प्रेजेंट है वो उस वाटर में सॉल्युबल होंगे, तो वाटर में सॉल्युबल होंगे तो वो अपने सॉल्युबिलिटी के अकॉर्डिंग इस तरीके से सेपरेट होने लगेंगे। जैसे जैसे वाटर जाएगा तो ये उस कंपोनेंट को भी अपने साथ सॉल्युबल होके ऊपर ले जाएगा, ठीक है, और इस तरीके से आपको कलर कंपोनेंट अलग-अलग दिखाई पड़ने लगेंगे। तो फाइनली हमें ये रिजल्ट मिलेगा कि आपको अलग-अलग कंपोनेंट, जो अलग-अलग कलर की डाई होगी, जितने भी कंपोनेंट प्रेजेंट होंगे वो अपनी सॉल्युबिलिटी के अकॉर्डिंग आपको दिखाई पड़ जाएंगे, ठीक है। जो जितना ज़्यादा सॉल्युबल होगा वो उतना ही ज़्यादा राइज करेगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए इसमें एग्जाम्पल के तौर पर तीन तरीके के डाई, ये येलो हो गया, ये ब्लैक हो गया, या ये ग्रीन हो गया, ये रेड हो गया, इस तरीके से आपको कलर कंपोनेंट्स मिल जाएंगे। तो आप लिखा है different colour spots of dyes separated from the black ink, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो पहले वही जो मैंने आपको बताया वही चीज़ लिखी हुई यहाँ पे, put a small drop of black ink on the filter paper, filter paper strip at the center and suspend the paper in a jar containing the water, मतलब सॉल्वेंट, ठीक है, जिसमें ये घुल सके आराम से। तो in such a way that the paper strip touches the water but the ink mark, जैसे मैंने आपको बताया ना इंक मार्क को वाटर के लेवल से ऊपर रहना है, but the ink mark stays above the water, ठीक है। तो अब देखिए क्या होगा, अब ये वाटर कैपिलरी एक्शन से ऊपर जाएगा, तो as the water slowly rises up by capillary action, ये वर्ड याद रखिएगा, ठीक है, by capillary action it takes up along, it takes up along with it the dye present, ये अपने साथ उस डाई के कंपोनेंट को भी ले लेगा। So it takes up along with it the dye present in the blank in the black ink, sorry black ink, the different component dye of black ink begin to separate from one another, ठीक है। इस तरीके से वो अपने आप को सेपरेट करने लगेंगे अपनी सॉल्युबिलिटी के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर देखिए, तो the dye which is more soluble in water dissolves first, rises faster and produces a colour spot on the paper at a higher position, ठीक है। मतलब एक तरीके से आप समझो जिसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगी वो सबसे तेज़ी से डिसॉल्व होना शुरू होगा और सबसे ऊपर वो सबसे पहले डिसॉल्व होना शुरू होकर अपना स्पॉट दे देगा, ठीक है। और जो लेस सॉल्युबल होगा, the less soluble dye dissolves a little later, rises slower and form coloured spot at lower height, ठीक है। तो अगर आपको ये आंसर करना हो कि ऊपर वाला कौन सा होगा, नीचे वाला कौन होगा और इनमें से सॉल्युबिलिटी ऑर्डर क्या होगा, तो जो सबसे ऊपर होगा उसकी सॉल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी, जो उसके नीचे होगा उसकी सॉल्युबिलिटी उससे कम होगी, जो सबसे नीचे होगा इसका मतलब है सबसे लीस्ट सॉल्युबल वही होगा, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ से क्लियर हो गई। सो इन दिस वे, और यही सॉल्युबिलिटी का डिफरेंस ही तो हमें इनको सेपरेट करने में हेल्प कर रहा है। So in this way all the dyes present in black ink get separated, okay.